दोस्तों, उत्तर प्रदेश की जनता को जल्द ही एक और expressway की सौगात मिलने वाली है। अगले महीने यूपी की जनता को bundelkhand expressway का तोहफा मिल सकता है। bundelkhand expressway को चौरानवे प्रतिशत से अधिक भौतिक कार्य पूरा हो चुका है। उम्मीद जताई जा रही है कि बीस जून तक bundelkhand expressway का कार्य पूरा हो जाएगा। चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया और इटावा जिलों से होते हुए Bundelkhand expressway, Agra expressway और yamuna expressway के सहारे देश की राजधानी दिल्ली से जुड़ेगा। चौदह हजार आठ सौ उनचास दशमलव जीरो नौ करोड़ की लागत से बनने वाला ये expressway बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए किसी वरदान से कम नहीं होगा। करीब दो सौ छियानवे किलोमीटर लंबा यह expressway अभी चार लेन का है और भविष्य में इसे छह लेन तक विस्तारित किए जाने की योजना है। यूपीडा के मुताबिक expressway के चार में से तीन रेलवे ओवरब्रिज का निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। इसके अलावा expressway के उन्नीस में से चौदह फ्लाईओवर्स का निर्माण कार्य भी पूरा हो चुका है। यमुना नदी और बेतवा नदी पर पुल का निर्माण कार्य भी रिकॉर्ड समय में पूरा कर लिया गया है। कैन नदी पर बन रहा पुल भी अगले पंद्रह दिनों में पूरा हो जाएगा। यात्रियों की सुरक्षा के लिए expressway पर पंद्रह पेट्रोलिंग वाहन की तैनाती की जाएगी। expressway पर तीन दशमलव सात पाँच मीटर चौड़ी सर्विस रोड स्टेयर गेट के रूप में बनाई गई है। bundelkhand expressway के भरतकूप से इटावा होकर agra lucknow expressway पर कुदरैल के पास मिलेगा। इस expressway के बन जाने से बुंदेलखंड अन्य expressway जैसे आगरा लखनऊ, पूर्वांचल expressway और yamuna expressway के माध्यम से अन्य जिलों से जुड़ जाएगा। bundelkhand expressway पर छह पेट्रोल पंप भी होंगे। इसके अलावा expressway can, Betwa, Bagel, Shyama, Chandrawal, Birma, Yamuna और सेंगर नदी के ऊपर से गुजरेगा। चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया और इटावा जिलों से होते हुए Bundelkhand expressway, Agra expressway और yamuna expressway के सहारे देश की राजधानी दिल्ली से जुड़ेगा। चौदह हजार आठ सौ उनचास दशमलव जीरो नौ करोड़ की लागत से बनने वाला ये expressway बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए किसी वरदान से कम नहीं होगा। करीब दो सौ छियानवे किलोमीटर लंबा ये expressway अभी चार लेन का है और भविष्य में इसे छह लेन तक बनाया जाने की योजना है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप अपना प्यार और सहयोग यूं ही बनाए रखें। धन्यवाद।